के, कॉस के तथा टेन के, कोसेक के, सेक के आदि के मान ज्ञात कर याद करने में बहुत ही प्रॉब्लम आती है। इसके लिए मैंने आपके लिए एक आसान सी trick बनाई है जिसका नाम साड़ी है। सा, इस साड़ी
Ladies and gentlemen, the show starts in three, two, one, go.
Winner है वाई टी स्टूडियो का स्टूडेंट है। इसने दोस्तों हमारे वीडियो पर प्रतिदिन कमेंट करता है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप भी वाई टी स्टूडियो पे जाएं और इनके चैनल को सपोर्ट दें। और मेरा कमेंट आप साइड में देख सकते हैं, मैं इस बच्चे ने क्या लिखा है। इस इसके चैनल पे जाएं वाई टी स्टूडियो पर और जाके चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं। अगर आप भी बनना चाहते हैं विनर तो करना कुछ नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उस घंटे को भी दबाइए, उसके बाद लाइक कीजिए वीडियो को और कमेंट में प्यारा सा सॉल्व जो हम हमारे पॉइंट की पॉइंट्स होते हैं उनको आप कमेंट में लिखिए, जिससे पता चले कि आपने क्या सीखा है। और हम अगली वीडियो में आपका नाम अनाउंसमेंट करेंगे। आप यदि अपना फ़ोटो भी डलवाना चाहते हो तो अपने कमेंट, बढ़िया कमेंट के बाद की पॉइंट डालने के बाद अपना मोबाइल नंबर भी उसमें ऐड कर दें व्हाट्सएप वाला, और मैं आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करूंगा उस कमेंट के ज़रिए, जिससे कि मैं आपका बाकायदा यहाँ पर फ़ोटो आपका शो करा सकूं और आपसे गुजार आपने यूजर्स से गुजारिश कर सकूं कि इनके यू, भाई यूट्यूब चैनल पे जाएं और इनके भी सब्सक्राइबर को कंप्लीट कराएं, इनका टास्क भी कंप्लीट कराएं। चलो तो वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को देखते रहिए और बिल्कुल भी स्किप नहीं करना और इंटरेस्टिंग पॉइंट आपको छांट छांट के बताने हैं। चलो तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले हम थीटा लिख लेंगे सभी को। पहले हम जीरो जीरो लिखेंगे, वन जीरो से स्टार्टिंग होती है इसलिए हम जीरो से लेंगे। Zero one two three four फाइव। अब इसके बाद हम इनके सभी में बट्टे लिख देंगे, बट्टा लगा देंगे। उसके बाद हम सभी के नीचे चार चार कर देंगे, यानी फोर फोर लिख देंगे। अब इस पर सभी पर रूट चढ़ा देंगे, सभी संख्याओं पर रूट चढ़ा देंगे। ये trick आपको इस, इसी वक्त प्रकार करनी है। अब हम करेंगे कुछ नहीं, सभी से पहले हम ए डैश लिखेंगे, यहाँ पर एंगल आएंगे और यहाँ पर थीटा आएगा। थीटा लिखेंगे हम, कौन से जीरो डिग्री से स्टार्ट होता है, जीरो डिग्री। फिर हम लिखेंगे तीस डिग्री, फिर लिखेंगे हम पैंतालीस डिग्री, फिर लिखेंगे साठ डिग्री, फिर नब्बे डिग्री। अब इसके बाद हम करेंगे कुछ नहीं, पहले साइन लिखेंगे। साड़ी बनाना मैं आपको सिखा रहा हूँ बहुत ही आसान तरीके से। साइन लिख लेंगे, ए लिया है तो हम ए लिख सकते हैं और थीटा लेते तो हम थीटा भी लिख सकते तो लिख सकते थे, लेकिन हमने ए लिया है तो ए लिखेंगे। अब हम देखेंगे साइन जीरो डिग्री का मान कितने में आ रहा है, तो आप सॉल्व आउट करने की कोशिश कीजिए। जीरो में किसी संख्या का भाग देंगे तो कितना होगा भाई लोगों, ऑफकोर्सली जीरो ही होगा। और फोर का, फोर किसका वर्ग है, दो का, और वन का वर्ग कितना होता है, वन, तो यानी एक बट्टा दो, यानी एक बट्टा दो। आप सॉल्व करके देखते रहिए। वन टू का वर्ग होता है फोर और वन का वर्ग होता है वन, तो यानी एक बट्टे दो हो गया। इसके बाद हम इसमें देखेंगे टू अपॉन फोर, फोर को तो हम टू में चेंज कर लें, टू में चेंज कर लेंगे, फोर को तो टू में चेंज कर लेंगे इस फोर को, और इस फोर में रूट चढ़ा रह गया तो हम रूट टू लिख देंगे। अब इसको काट देंगे, इसके बाद हमारा वन अपॉन रूट टू तैयार हो गया, यानी ये पैंतालीस का है वन अपॉन रूट टू। अब इसके बाद हम रूट थ्री अपॉन फोर करेंगे, तो अब हम रूट थ्री अपॉन टू, क्योंकि चार दो का ही वर्ग है, तो रूट थ्री अपॉन टू। इसी प्रकार हम नब्बे का निकालेंगे, फोर से फोर सीधा कट हो रहा है, यानी वन, हमारा वन प्राप्त हुआ, यानी साइन नाइन्टी का मान वन है। इसी प्रकार हम कॉस का लिख लेंगे, आप जानते हो कॉस हमेशा साइन का उल्टा होता है, तो हम पीछे से इन सभी संख्याओं को लिख लेंगे। One root three upon two, one upon root two. की पॉइंट्स देखते रहिए और कमेंट में बताइए उनको, और अपना मोबाइल नंबर भी डाल दीजिए जिससे कि मैं आपसे कम्युनिकेट कर सकूं और बत, अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आ, सभी को बता सकूं इस बच्चे ने कमेंट किया है, और आपका फ़ोटो और बाकायदा नाम वगैरह एड्रेस वगैरह सब मैं आप सब अपने सब्सक्राइबर्स के साथ शेयर कर सकूं। इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और कमेंट कीजिए की पॉइंट्स, और उसके बाद अपना कमेंट्स में ही मोबाइल नंबर व्हाट्सएप वाला डाल दीजिए। अब हम लिख लेंगे वन अपॉइंट टू, इन सभी संख्याओं को लिख लेंगे और ज़ीरो। अब हम इसके बाद करेंगे कुछ नहीं। इसके बाद हमें दिख रहा है साइन का मान प्राप्त हुआ, कॉस का मान प्राप्त हुआ। अब हमें किसका मान चाहिए, यानी अब हम इसमें से टेन का भी मान निकाल सकते हैं। टेन का निकालेंगे, टेन ए का निकालेंगे। आप जानते हो टेन बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर sine sine theta upon cos theta, यानी यही हमें इसमें पुट करना है और इसी प्रकार हमारे एंगल बनके तैयार हो जाएंगे। जीरो में किसी संख्या का हम भाग देंगे तो क्या आएगा, जल्दी बताइए जल्दी। जीरो में अगर हम किसी संख्या का भाग देंगे तो क्या आएगा बताइए। ऑफ कोर्सली भाई जीरो ही आएगा, जीरो लिख लेंगे। उसके बाद हम फिर काट के देखेंगे, यहाँ से देखो टू से टू सीधा सीधा कट रहा है, तो यानी वन अपॉन रूट थ्री, ये टू से टू कट रहा है, अभी मैंने काटा नहीं है लेकिन ये कट रहा है। देखो इस तरह से हम वन अपॉन रूट थ्री। इसी प्रकार हम इसका भी काट के देख लेंगे, रूट टू से रूट टू कट रहा है, यानी इससे ये कट रहा है, तो हम वन लिख लेंगे। इस जगह वन ही तो बचा तो वन लिख लेंगे। इस टू से ये टू कट रहा है, तो यानी हम यहाँ पर रूट थ्री लिख लेंगे।
अब इसके बाद हमें नब्बे का मान तो सीधा सीधा वन में किसी ज़ीरो का मान भाग देंगे तो क्या आएगा आप बताइए दोस्तों। वन में किसी ज़ीरो संख्या का भाग देंगे या किसी संख्या में ज़ीरो का हम भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा? वो दोस्तों इन्फिनिट तक जाएगा, अपर अपरिमेय संख्या तक जाएगा, उसका कोई अंत नहीं होगा, वो कितना भी जा सकता है। तो यानी हम यहाँ पे इन्फिनिटी का चिन्ह लगा देंगे, यानी अपरिभाषित का चिन्ह लगा देंगे। अब आपको पता है टेन हमेशा कॉट का उल्टा होता है, यानी कॉट लिख लेंगे हम, कॉट ए। अब इसके बाद हम वो ही ये उल्टा वाला रूल अप्लाई कर देंगे, ये सभी संख्या को लिख लेंगे। Infinite root three one one upon root three और ज़ीरो। अब हमें किसका मान ज्ञात करना है? सेक का मान निकालेंगे। सेक कॉस बराबर क्या होता है? वन अपॉन सेक। कॉस बराबर वन अपॉन सेक, यानी हम सीधा सीधा कर सकते हैं से, यानी कॉस का हम उल्टा करके लिख देंगे। ये क्या हमारा वन है तो वन का वन, उल्टा मतलब ये संख्या पलट देंगे, जो ऊपर की संख्या वो नीचे हो जाएगी, नीचे की संख्या वो ऊपर हो जाएगी। आई समझ? टू अपॉन रूट थ्री। अब इसके बाद कॉस देख लो, रूट टू अपॉन वन हो गया, यानी रूट टू भी हम लिख सकते हैं इसको। अब देखो टू टू ऊपर जाएगा यानी टू अपॉन वन हो जाएगा, यानी हम टू भी लिख सकते हैं और टू अपॉन वन भी लिख सकते हैं, यानी टू लिख देंगे। इसके बाद हमें ज़ीरो है, ज़ीरो तो भाई ज़ीरो ही है, उसको चाहे उल्टा करो चाहे तुम सीधा करो, उससे तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम ज़ीरो का ज़ीरो ही नहीं रख सकते, इसलिए हम यहाँ पर अपरिभाषित का चिन्ह लगा देंगे। यानी ज़ीरो का तुम करके देख लो, अपरिभाषित ही लगाया जाएगा, क्योंकि ज़ीरो का उल्टा तो अपरिभाषित होता है।
जिसका कोई ज़ीरो का उल्टा किसी ने खोजा ही नहीं है, अभी पता ही नहीं है, तो इसको तो हम अपरिभाषित ही रहने देंगे। तो वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो में मैंने सभी के मान निकाल के दिखाए हैं बाकायदा लाइव प्रूफ। अब हम चाहें तो इन सभी संख्याओं को इरेज कर सकते हैं। इसी trick से आप किसी भी, किसी का भी मान ज्ञात कर सकते हो। यही tricks फॉलो करनी है। अब हम कोसेक का निकालेंगे। कोसेक का निकालने के लिए हम, आपको पता है सेक का हमेशा कोसेक उल्टा होता है, यानी हम करेंगे कुछ नहीं, सबसे पहले कोसेक लिखेंगे। कोसेक लिखने के बाद अब हम वही उल्टा रूल फॉलो करेंगे। इन्फिनिटी लिख देंगे, टू लिख देंगे, रूट टू लिख देंगे, टू अपॉन रूट थ्री लिख देंगे और वन लिख देंगे। यानी मैंने आपको सभी लाइव प्रूफ साड़ी बना के दिखाई है और मैंने आपको बाकायदा सभी प्रूफ दे के समझाया है। तो वीडियो अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो इंटरेस्टिंग रही और इसमें मैंने जो आपको की पॉइंट्स बताए हैं उनको सर्च कीजिए और उसके बाद आप बार-बार देखिए और इसमें देखिए कि मैंने की पॉइंट्स कहाँ पर दिए हैं। उसके बाद कमेंट में पहले वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस घंटी को भी दबाइए। उसके बाद आपको प्यारा सा अपने हाथों से कमेंट करना है और इस साड़ी में जो आपने सीखा है वो आपको अपनी भाषा में लिखना है। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डैश करके लिख देना है, मोबाइल नंबर व्हाट्सएप वाला। उसके बाद आपको करना कुछ नहीं है, मेरे व्हाट्सएप पे या मैं मेरा मोबाइल नंबर डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है, वहाँ पर भी जाके सत्तानवे उन्नीस सत्तर पचास छियासठ पर अपना मैसेज लिखें, पहले हाय, उसके बाद अपना फ़ोटो बैकग्राउंड वाला हो तो या सिंपल फ़ोटो डाल दें और अपना नाम एड्रेस भी डाल दें, जिससे कि हम आने वाली वीडियो में आपको विनर अनाउंस कर दें। मेरा यूट्यूब चैनल का आज का विनर था वाई टी स्टूडियो, तो मैं आपसे विनम्र निवेदन करूंगा वाई टी स्टूडियो पे जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसको भी मेरे ही तरीके से प्यार दें, मेरे भी हिस्से का थोड़ा उसको भी प्यार दें। और विनर अनाउंसमेंट मैंने कर दिया है, अगली वीडियो में देखते हैं कौन विनर बनता है। तो तब तक के लिए बी अलर्ट बी सेफ। इसलिए मैं कहता हूँ इन सभी साड़ी के मान को याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप मात्र दो या तीन सेकंड में इन सभी के साड़ी के मान ज्ञात कर सकते हो। ये आपको वैसे तो बहुत बड़ी दिखी होगी, लेकिन ये वास्तव में आप जब निकालोगे तो आपको ये लगेगा कि दो तीन सेकंड में आराम से आप निकाल सक रहे हो। तो आपको करना कुछ नहीं है। अब तो समय बहुत अधिक हो चला है। ये नाइट शूट, नाइट में शूट की गई वीडियो है, तो प्यारा सा लाइक करके जाइए और यार अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं दुखी हो जाऊंगा, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो, करो, सब्सक्राइब करो, कर लिया। आप कमेंट करें या ना करें वो आपका फ़ायदा है उसमें कमेंट, लेकिन मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब करो। मैं कह रहा हूँ सब्सक्राइब करो और लाइक भी करो। कमेंट करनी है तो कमेंट करो और अगले विनर अनाउंसमेंट तुम भी हो सकते हो, इसलिए आपको करना कुछ नहीं है, कमेंट करना है। चलो तब तक के लिए बाय बाय और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।